हेलो दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं इलेक्ट्रिकल पावर वायरिंग के बारे में, जो कि हम आप लोगों को ड्राइंग के द्वारा करके बताएंगे ताकि आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाए कि इलेक्ट्रिकल पावर वायरिंग कैसे की जाती है। तो अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हमने यहाँ पे कुछ चीज़ें ले रखी हैं, जैसे कि मेन एमसीबी है, रीडिंग मीटर है और इलेक्ट्रिक हीटर है, इलेक्ट्रिक चूल्हा है और वॉशिंग मशीन है, गीजर हीटर है और रूम हीटर है, थ्री पिन स्विच है, सी एफ एल है। तो आज हम इसी को कनेक्शन करके बताएंगे कि इसका वायरिंग कैसे किया जाता है, सप्लाई कैसे दी जाती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं मेन एमसीबी, यहाँ हम ऊपर का दो पॉइंट जो है यहाँ हम मेन सप्लाई देंगे, जो बाहर से आएगा वह उसको कनेक्ट करेंगे। और ये जो हमारा नीचे का दो पॉइंट है यहाँ पे हम लोड देंगे। तो ये जो दो पॉइंट है इसमें हम एक फेस और एक न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे, जो कि हमारा जाएगा ये रीडिंग मीटर में। तो चलिए हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। यह हम इस पॉइंट से एक वायर लेंगे, फेस वायर, इसको हम कनेक्ट करेंगे अपने रीडिंग मीटर में। तो चलिए इसको कनेक्ट कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं हमने इसको किस तरह से कनेक्ट किया है। तो इसी तरह से हम दूसरा भी कनेक्ट करेंगे न्यूट्रल को, ये अपने दूसरे पॉइंट से लेके हम रीडिंग मीटर में कनेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम न्यूट्रल को भी कनेक्ट कर लेते हैं रीडिंग मीटर में, आप लोगों को दिखाते हैं कैसे कनेक्ट होगा। तो आप लोग देख सकते हैं हमने इस पॉइंट से लिया और ये अपने रीडिंग मीटर में कनेक्ट कर दिया यहाँ पे। तो हमने इसको कनेक्ट कर लिया। अब जो है हमारा दो वायर निकलेगा रीडिंग मीटर से, जो कि लोड के लिए जाएगा। तो यहाँ से दो वायर निकलेगा, एक फेस और एक न्यूट्रल। न्यूट्रल हमारा इस बुश बार में जाएगा और फेस हमारा ये एमसीबी में कनेक्ट होगा। तो चलिए इसको कनेक्ट कर लेते हैं। अब हम यहाँ से एक फेस वायर लेंगे, सबसे पहले फेस निकालते हैं। तो यहाँ से फेस हमने निकाला और ये जो हमारा एमसीबी है यहाँ पे आके कनेक्ट होगा। तो चलिए इसको कनेक्ट कर लेते हैं। तो आप लोग देख रहे हैं कि हम इस रीडिंग मीटर से फेस वायर निकाल के और इस एमसीबी में कनेक्ट किया। तो अब जो है हमारा, हमने इसको कनेक्ट किया। अब जो है हमारा ये पाँच एमसीबी बचा, तो हम इसको कनेक्ट करते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से लूपिंग करेंगे पांचों में एक एक करके। तो चलिए हम पांचों को लूपिंग कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने एक वायर लिया, ये जो हमारा एक एक पॉइंट है पांचों में, सब में एक एक वायर कनेक्ट किया, एक एक फेस को। तो इसको हम कनेक्ट करने के बाद जो है हमारा बचा न्यूट्रल, जो कि हमारा यह रीडिंग मीटर से निकलेगा और ये बुश बार में जाएगा। तो अब इसको कनेक्ट करते हैं। तो हमने एक रीडिंग मीटर से लिया और एक इस बुश बार में कनेक्ट कर दिया।
अब जो है ये हमारे जो पाँच एमसीबी है इसमें एक एक पॉइंट खाली है। तो इसमें क्या करना है, ये बुश बार से जो है न्यूट्रल ला के इन सभी में एक एक पॉइंट जो बचा हुआ है इसमें कनेक्ट कर देना है। तो हम यहाँ से एक वायर लेंगे और ये जो हमारा पहला एमसीबी है यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। तो चलिए न्यूट्रल को यहाँ कनेक्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे एक पहले एमसीबी में न्यूट्रल कनेक्ट कर लिया। बिल्कुल इसी तरह से पांचों एमसीबी में न्यूट्रल कनेक्ट करना है। तो हम इसको फटाफट इसको कनेक्ट कर लेते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हम ऐसे नए नए वीडियो हमेशा लाते रहते हैं। हमने जो है सारे न्यूट्रल को कनेक्ट कर लिया। अब हमारा अगला काम जो है, ये पहले एमसीबी से नीचे का जो दो पॉइंट है, यहाँ से यहाँ से एक फेस और एक न्यूट्रल लेके आएंगे और ये हमारा इलेक्ट्रिक चूल्हा जो है हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो चलिए हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। पहले पॉइंट से पहले हम फेस को कनेक्ट करेंगे, फिर न्यूट्रल को कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ से हमने लिया और इस जगह पे कनेक्ट किया। ये फेस हमने कनेक्ट कर लिया। अब जो है ये दूसरे पॉइंट से न्यूट्रल लेंगे, इसको भी हम इसी तरह से कनेक्ट कर लेंगे, यहाँ से यहाँ तक। तो अब ये हमारा न्यूट्रल भी कनेक्ट हो गया। अब जो है हम कनेक्ट करेंगे ये वॉशिंग मशीन में, बिल्कुल इसी तरह से। ये दूसरे एमसीबी से लेंगे, यहाँ दोनों पॉइंट से न्यूट्रल फेस, और इसको भी हम अपने वॉशिंग मशीन में कनेक्ट कर लेंगे। तो चलिए इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। यह हमने फेस को यहाँ से और यहाँ पे कनेक्ट किया। अब जो है हमारा न्यूट्रल बचा, तो दूसरे पॉइंट से जो है हम न्यूट्रल को लेंगे, तो इसको भी हम ये पॉइंट से लेके यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो ये इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो अब हमारा वॉशिंग मशीन का न्यूट्रल भी कनेक्ट हो गया। अब बचा हमारा तीसरा एमसीबी। तो जैसे हमने वॉशिंग मशीन में कनेक्शन किया है अभी, ऐसे हम तीसरे एमसीबी से और ये हमारा जो गीजर हीटर है हम इसमें भी कनेक्ट करेंगे। तो चलिए दिखाते हैं आप लोगों को कि बिल्कुल सेम ही ऐसे ही करना है, इसको भी कर लेते हैं। हम जो है ये फेस को कनेक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे पहले पॉइंट से लिया और गीजर में लेके आते हैं। यहाँ से एक पॉइंट हमने निकाला और ये गीजर में लेके आ गया। ये हमने गीजर में भी फेस कनेक्ट कर लिया। अब न्यूट्रल को कनेक्ट करेंगे, ये दूसरे पॉइंट से लेंगे और गीजर में ला के कनेक्ट करेंगे। तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमने गीजर का न्यूट्रल भी कनेक्ट कर लिया। अब हमारा बचा ये चौथा एमसीबी, जो कि हमारा रूम हीटर में कनेक्ट होगा, बिल्कुल सेम ऐसे ही, एक न्यूट्रल और एक फेस। तो चलिए हम इन दोनों को कनेक्ट कर लेते हैं, एक एक पॉइंट से दोनों लेके। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा।
ये हमने चौथे एमसीबी से अपना रूम हीटर का भी कनेक्ट कर लिया न्यूट्रल फेस। अब जो हमारा बचा ये थ्री पिन सॉकेट, तो पांचवा एमसीबी जो है हम सेम ही इसमें न्यूट्रल फेस कनेक्ट करेंगे। इसमें हमारा स्विच ऑलरेडी लगा हुआ है तो स्विच लगाने की ज़रूरत नहीं है अलग से। तो चलिए हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ पर। अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन का आंसर देने की। तो है हमारा पाँचवें एमसीबी का कनेक्शन हो गया। अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा छठा एमसीबी है सिंगल पोल का, यहाँ से ये जो नीचे वाला पॉइंट है यहाँ से एक वायर लेंगे। ये जो हमारा सीएफएल का स्विच है यहाँ पे हम कनेक्ट करेंगे ऊपर साइड में। चलिए इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। और अब जो है ये स्विच के नीचे साइड से लेंगे और अपना सीएफएल में कनेक्ट करेंगे। तो इसको भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो जो है अब हमारा सीएफएल का भी कनेक्शन हो गया। अब इसमें क्या बचा, न्यूट्रल का कनेक्शन करना है। तो क्या करेंगे, ये जो हमारा न्यूट्रल का बुश बार है यहाँ से एक लेंगे वायर और ला के हम जो है ये सीएफएल में डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे। तो चलिए इसको भी आप लोगों को दिखा देते हैं कैसे करना है। तो हमने न्यूट्रल को यहाँ से कनेक्ट किया और ये जो हमारा सीएफएल है यहाँ पे ला के कनेक्ट कर दिया, यहाँ से और यहाँ पे। ये न्यूट्रल और फेस की तो वायरिंग हो गई, कनेक्शन सारे कनेक्शन हो गए। अब इसमें एक बचा एक चीज़ जो कि है अर्थिंग। अर्थिंग जो हमारा है शॉर्ट सर्किट होने से बचाता है, इसलिए ज़रूरी है कि अर्थिंग लगाना, हर चीज़ में अर्थिंग लगाएं ताकि आपका कभी भी शॉर्ट सर्किट हो तो एमसीबी तुरंत ट्रिप कर जाए। तो हमारा जो ये दूसरा बुश बार है तो हम यहाँ से एक अर्थिंग का वायर लेंगे और उसको कनेक्ट करेंगे हमारा इलेक्ट्रिक चूल्हा और वॉशिंग मशीन, गीजर हीटर में और रूम हीटर में और थ्री पिन सॉकेट में। इसमें हम अपना अर्थिंग कनेक्ट करेंगे ताकि हमारा शॉर्ट सर्किट होने से हम बचा रहे। तो चलिए इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो हमारा ये जो दूसरा बुश बार है यहाँ से हम एक वायर लेंगे, ग्रीन वायर। हमारा ग्रीन वायर ही अर्थिंग में काम आता है। जो जो अभी हमने बताया इन सारे में कनेक्ट करना है अर्थिंग का। तो चलिए आप लोगों को कनेक्ट करके दिखा देते हैं। तो ये जो है हमारा यहाँ से लेके आए और यहाँ पे देखिए हम चूल्हे में कनेक्ट किए, उसके बाद जो है वॉशिंग मशीन में कनेक्ट किए, फिर जो है गीजर हीटर में कनेक्ट किए, उसके बाद जो है रूम हीटर में कनेक्ट किए, फिर उसके बाद जो है हमारा ये थ्री पिन सॉकेट में कनेक्ट किए। तो ये जो है हमारा वायरिंग कंप्लीट हो गया। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, साथ में सब्सक्राइब भी कर लें।